Hello guys, welcome back my new video. तो गाइज ये वीडियो बहुत ही कमाल का होने वाला है क्योंकि इसमें कुछ कमाल की इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेके आऊँ। तो गाइज इस वीडियो में बताने वाले हैं जो QC Due cylinder है उनको प्लांट कैसे भेजते हैं, यानी उनका चालान कैसे बनाते हैं SDMS में। अगर आपके पास है QC Due cylinder तो जल्द ही प्लांट भेज दी, नहीं बाद में ये नहीं लिए जाएंगे। ये जो आप पर्चियाँ देख रहे हैं ये QC Due cylinder में लगाना पड़ेगा, यानी जो सिलेंडर उन पर लगा के और QC Due लिखना पड़ेगा, तभी ये प्लांट में एक्सेप्ट होंगे, यानी वहाँ लिए जाएंगे। तो ये SDMS में हम आ गए और यहाँ पर एक अभी लोड आया है। तो लोड हम अभी चेक करें तीन सौ अड़तालीस छः का, यानी तीन सौ अड़तालीस चौदह के जी के और छः उन्नीस के जी के सिलेंडर आए। इसके पहले हम स्टॉक चेक कर लें कि स्टॉक में हमारे कितने QC Due cylinder. तो स्टॉक पे आगे एम्प्टी में ये QC Due cylinder नहीं दिखते, फील्ड में दिखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं QC Due cylinder बावन सिलेंडर है हमारे। अगर इसमें वाटर फील्ड या बंक लीक जो भी होता तो यहाँ पे सारे से होते हैं। अभी हम ओनली हमारे पास बावन QC Due cylinder. तो इनका कैसे हम चालान बनाएंगे तो सारा कुछ प्रोसेस गाइज इस वीडियो में बता लूँ। तो आगे बढ़ने से पहले छोटे से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ में बेल आइकन का वीडियो तो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो हमने सीट नंबर डालने के बाद हमें एक्सेप्ट कर लें, जैसे हम ERB बनाते हैं सेम वही प्रोसेस है। उसी तरह हम यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको एक्सेप्ट कर लेना है यहाँ पे, यानी क्वांटिटी डाल के और ऑन गुड हंट करके। इसके बाद प्रोसीड रिसिप्ट पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें do you want to तो डिलीवरी चालान, तो उस पर ओके कर देना है। करने के बाद ऑर्डर नंबर पे हम क्लिक कर देंगे तो हमारा चालान पे यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे सारी डिटेल आ जाएंगी। अब मेन काम आपको यहाँ पे करना है, तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, नहीं अगर आपने मिस्टेक किया तो आपका पूरी मेहनत बर्बाद, यानी आपके सिलेंडर वापस प्लांट नहीं जाएंगे। अगर गलती से आपका चालान बनाने पे सर्वर इशू या नेट इशू या किसी वजह से SDMS log out हो जाता है तो आप दोबारा से उसको परचेज में जाकर रिटर्न ऑर्डर पे और यहाँ पे सेव DOC number डाल के दोबारा से अपना चालान सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ऑर्डर नंबर ये देखिए वही चीज़ आ गई जैसे हमने सर्च किया। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, ऐड मार्केट रिटर्न आइटम पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से ओपन होगा। यहाँ पे पार्ट में जाके आपको फील्ड सिलेंडर का कोड डाल देना है एम ट्रिपल जीरो से एट सेवन। जैसे डालने के बाद आपको इंटर दबाएंगे या गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जितने भी QC due cylinder, water field या बैंक लीक सारे सिलेंडर यहाँ पे आ जाएंगे। बट मेरे स्टॉक में टोटल QC Due cylinder है तो टोटल QC Due cylinder आएंगे, दूसरे सिलेंडर नहीं आएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं सारे सिलेंडर दिख रहे होंगे। यहाँ पे tare weight, gross weight, net weight सारा कुछ यहाँ पे दिख रहा है, जितने भी QC Due cylinder हैं। और जिस जिस डेट को ये सिलेंडर डिलीवर्ड हुए हैं वो सारी डिटेल यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चाहे वो वाटर फील्ड हो, चाहे QCD हो, चाहे बंक लीक या वाटर जो भी हो, जितना सारा कुछ यहाँ पे दिखेगा जब आप इस तरह से करेंगे। सेम प्रोसेस रहेगा, ये सारी डिटेल आपको बड़े ध्यान से देखनी है, तभी आप प्लांट भेज पाएंगे। अगर आपने थोड़ी सी भी मिस किया तो आप प्लांट नहीं भेज पाएंगे, प्लांट मतलब एक्सेप्ट नहीं करेगा, फिर आपको स्वयं प्लांट जाना पड़ेगा, वहाँ पर अपनी लेबर लेके जाना पड़ेगा और उतराना पड़ेगा, तभी वो मतलब एक्सेप्ट होंगे वहाँ पे। और एक लेटर भी लिखना पड़ेगा, वो लेटर लास्ट में बताता हूँ, वो टेलीग्राम पे डाल दूंगा, वहाँ जाके कैसे लिखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे QCD हैं। अब इनको मैं ऑल सेलेक्ट कर लूँगा सभी जितने भी QC Due cylinder है। इसके बाद ऐड पे क्लिक कर दूंगा तो ये सारे ऐड हो जाएंगे। यहाँ पे नीचे जितने सिलेंडर हैं सारे के सारे यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि सारे QCD हैं कि कुछ और ऐड हो गए, बट मेरे स्टॉक में QCD है और कोई दूसरा सिलेंडर है नहीं है, देख सकते हैं। इसके बाद हमें करना क्या है, जैसे हमारे तीन सौ का लोड आया है, अब तीन सौ अड़तालीस हमें रिटर्न भेजने हैं। अब उसमें से हम पचपन सिलेंडर भेजने, बावन थे, तीन अभी मैंने डिलीवरी कर दी, तो टोटल मेरे पचपन सिलेंडर हो गए हैं। तो वो क्वांटिटी पे हमें पचपन माइनस कर देना तीन सौ अड़तालीस पे, तो दो सौ तिरानवे बचेंगे। तो दो सौ तिरानवे हमने क्वांटिटी डाल देना और दो सौ तिरानवे हमें सेफ्टी कैप डाल देना है। और पचपन सिलेंडर हमारे वो हो जाएंगे, तो तीन सौ अड़तालीस सिलेंडर ये हो जाएंगे और छः उन्नीस के जी के, तो हमारा तीन सौ चौवन का पूरा लोड हो जाएगा। इसके बाद हमें ड्राइवर का नाम डाल देना है, ड्राइवर नेम डाल देना जो भी नाम है। और इसके बाद रिमार्क में ओके या जो भी है तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, ओके ही डाल देना जो भी है। तो डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। जैसे सबमिट कर देंगे, अगर कुछ एरर आए तो एक बार चेक कर लेना है। तो चलिए मैं सबमिट करता हूँ, कोई एरर तो नहीं आ रहा है, तो कोई एरर नहीं आया। ये देखिए सबमिट हो गए बिना किसी प्रॉब्लम के। इसमें एफओ और किसी के अप्रूवल नहीं चाहिए, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि क्यूसीडी ही आपको भेजना है। तो वो क्यूसीडी सभी सिलेंडरों पे लेबल लगाना है, वो पर्ची लगाना है, उस पर क्यूसीडी लिखना है, तभी वो प्लांट में रिटर्न होंगे। और एक लेटर अगर किसी सिलेंडर का नेट वेट जीरो आ रहा है, चौदह पॉइंट टू के जी नहीं आ रहा है, तो उसके लिए लेटर लेटर मैं आगे दिखा रहा हूँ, वो टेलीग्राम में डाल दूंगा, वहाँ जाके आप देख लीजिएगा। तो इसको डाउनलोड कर लेना और इसकी तीन प्रतियाँ निकाल लेना, एक अपने पास रखेंगे, दो प्रतियाँ ड्राइवर को देंगे। तो वो फटाक से हमने डाउनलोड कर लिया। अब इस तरह से डाउनलोड होके आगे सारी यहाँ पे क्यूसीडी की जितनी भी हैं सारा कुछ यहाँ पे दिख रहा है सभी सिलेंडरों का, ठीक है। ये देख सकते हैं, एक बार मैं चेक करके आपको दिखाई दे रहा हूँ, ये पूरा कॉलम जितने भी सारे दिख रहे हैं यहाँ पे। तो आपको फील्ड ऑफिसर को भी एक बार ये चीज़ ई आर बी भेज देनी है। और जो लेटर पैड इस तरह से इसको लिखना है, टेलीग्राम में मैं डाल दूंगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। और जो इनवॉइस उसकी पर्ची है QC due cylinder की, वो भी टेलीग्राम पे है, तो वहाँ जाके आप देख लीजिएगा। और उनको प्रिंट निकाल के हर सिलेंडर में आपको चिपका देनी है और QC due लिख देना है, पीछे तरफ लदवाना है वो जो सिलेंडर होते हैं क्यूसी ड्यू वाले। तो गाइज अगर कुछ भी प्रॉब्लम आए तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। मेरे Telegram channel WhatsApp group पे भी ज्वाइन हो सकते हो, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पर आपको पूरी हेल्प मिलेगी। तो अगर दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लें, कमेंट कर दें, साथ में शेयर कर दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑन कर लें कि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ कमाल का जानकारी के साथ। तो प्लीज़ आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। Thank thank.